Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं सविता। दोस्तों आज हमारी क्लास होगी बीएड फर्स्ट ईयर की, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं यथार्थवाद के बारे में, यानी कि जानेंगे Realism क्या होता है, Realism in Education, जानेंगे इसका अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं, उद्देश्य, पाठ्यक्रम, शिक्षण विधि और इसके सिद्धांत। तो ये सारी चीज़ें यानी कि कंप्लीट यथार्थवाद हम आज की इस क्लास में कवर करेंगे। तो दोस्तों आप इस क्लास को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा ज़रूर, और साथ ही अगर चैनल पर नए हैं अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली जो भी क्लासेस होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सकेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये क्लास। जानेंगे शिक्षा में यथार्थवाद क्या है। इसके पहले की क्लास में हमने आदर्शवाद और प्रकृतिवाद को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने अब तक नहीं देखा है उस क्लास को तो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए जानते हैं यथार्थवाद क्या है। तो यथार्थवाद जो है इसी को हम इंग्लिश में Realism कहते हैं, यानी कि Realism का हिंदी रूपांतर, रूपांतरण ही यथार्थवाद होता है। Realism जो है ये शब्द दो शब्दों से मिलकर बनाया गया है, रियल प्लस इज्म। रियल की उत्पत्ति जो है ये ग्रीक भाषा से हुई है, जो कि इसका अर्थ माना जाता है वस्तु से। रियल वस्तु और रियल का अर्थ वस्तु और इज्म का अर्थ होता है वाद से। तो इस प्रकार Realism का शाब्दिक अर्थ हुआ वस्तुवाद अथवा वस्तु के अस्तित्व के संबंध में विचारधारा। अतः यथार्थवाद वस्तु के अस्तित्व को ही स्वीकार करता है और वस्तु की जो भी वास्तविकता होती है उसी पर बल देता है। यह विचारधारा भौतिकवाद पर आधारित है। भौतिकवाद के अनुसार केवल भौतिक जगत ही सत्य माना जाता है। इस प्रकार यथार्थवाद का सिद्धांत है कि जो जगत को उसी रूप में स्वीकार करता है जिस रूप में वह हमें दिखाई देता है या फिर अनुभूति किया जाता है। तो ये होता है यथार्थवाद, यानी कि शिक्षा में यथार्थवाद या Realism. तो देखिए अब हम आगे जानेंगे यथार्थवाद की कुछ परिभाषाओं के बारे में। तो यहाँ से इसका अर्थ आपको और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। पहली परिभाषा है जेम्स एस रॉस के अनुसार। इनकी परिभाषा है कि यथार्थवाद का सिद्धांत यह स्वीकार करता है कि हमारे प्रत्यक्षीकरण के उद्देश्य के पीछे और उनसे मिलता जुलता वस्तुओं का एक वास्तविक संसार होता है। अगली परिभाषा ब्राउन के अनुसार है कि यथार्थवाद का मुख्य विचार यह है कि यह सब भौतिक वस्तुएं या बाह्य जगत के पदार्थ जो भी हैं ये वास्तविक हैं और उनका अस्तित्व जो है वो देखने वाले से काफ़ी अलग है। यदि उनको देखने वाले व्यक्ति ना हो तो भी उनका अपना एक अस्तित्व होगा और वे जो हैं वो वास्तविक ही रहेंगे।
तो ये दो परिभाषा आप देखिएगा। अगली परिभाषा है स्वामी रामतीर्थ के अनुसार कि यथार्थवाद का अर्थ वह विश्वास या सिद्धांत है जो जगत को वैसे ही स्वीकार करता है जैसे हमें दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पर Realism से ही पता चल रहा है कि जो भी रियल है, जो हमें दिखाई देता है, जो भी वास्तविक है। अब आगे चलेंगे, यथार्थवाद के सिद्धांत के बारे में जानेंगे, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ Realism. तो देखिए, पहला प्रिंसिपल है आंगिक सिद्धांत, यानी कि थ्योरी ऑफ ऑर्गेनिज्म। यथार्थवाद व्यवस्था है जो सदैव आंगिक रहती है। इसका प्रत्येक भाग स्वयं एक सक्रिय व्यवस्था है, एक समन्वित प्रक्रिया है। यह केवल परिणाम नहीं है वरन स्वयं कारण भी है। संसार विकास की प्रक्रिया में एक तरंगित अव्यय है। परिवर्तन इस तरंगित विश्व का आधारभूत गुण है। सत्य वास्तविकता का की सार तत्व प्रक्रिया है। मन को अवयव के अव्ययी के कार्य के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए, यानी कि जो सत्य है उसी के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए मन को। अगला है मानव के वर्तमान व व्यवहारिक जीवन पर बल। तो यथार्थवादी उन आदर्श नियमों एवं मूल्यों को कोई महत्व नहीं देते हैं जिनका संबंध वर्तमान एवं व्यवहारिकता से नहीं होता है। इनके साथ ही वे बौद्धिकता तथा आदर्शवादियों का विरोध करते हैं। अगला है यथार्थवाद पारलौकिकता को स्वीकार करता है। तो यथार्थवाद प्रत्यक्ष जगत को सब कुछ मानता है। इसके अनुसार इस लोक से परे या अलग कोई वस्तु नहीं है। इस प्रकार यह वैज्ञानिक दृष्टिकोण एवं वस्तुनिष्ठता पर बल देता है। वस्तुतः यथार्थवाद अपनी प्रक्रिया में एक विज्ञान है, यानी कि वैज्ञानिक है। अगला है वस्तु जगत में नियमितता रखना, यानी कि रेगुलरिटी। तो यथार्थवादी भौतिक जगत की नियमितता को आधार मानते हैं। उनका मानना है कि भौतिक जगत में जो कुछ भी परिवर्तन होते हैं उनमें सतत नियमितता पाई जाती है। अतः यह जो नियमितता है, जो रेगुलरिटी है, वो मानव के अनुभव एवं ज्ञान प्राप्ति में होनी चाहिए तथा तभी यथार्थ ज्ञान हो सकता है। अगला है इंद्रिय ज्ञान की यथार्थता। तो यथार्थवाद का अन्य सिद्धांत इंद्रिय ज्ञान की यथार्थता है। उनका विचार है कि वास्तविक ज्ञान की प्राप्ति केवल इंद्रियों के माध्यम से ही होती है, क्योंकि इंद्रियां हमेशा संवेदनशील होती हैं। तो ये रहे आपके सिद्धांत, यानी कि यथार्थवाद के कुछ सिद्धांत के बारे में। अब हम जानेंगे यथार्थवादी शिक्षा की कुछ प्रमुख विशेषताओं के बारे में। देखिए, पहली विशेषता है प्रायोगिक जीवन पर आधारित। यथार्थवादी किसी ज्ञान को तब तक स्वीकार नहीं करते हैं जब तक कि वह प्रयोग द्वारा उसके निरीक्षण एवं परीक्षण की कसौटी पर नहीं कर लेते, या, यानी कि उसे जब तक निरीक्षण उसका नहीं कर लेते, उसको देख नहीं लेते। यथार्थवादी सुनी सुनाई बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते। वह हर एक चीज़ का प्रयोग करके देखते हैं, तो इसीलिए उनका संपूर्ण जीवन प्रायोगिकता पर आधारित होता है। अगला है विज्ञान पर आधारित। तो यथार्थवादियों ने बालक को महत्वपूर्ण तथा व्यवहारिक ज्ञान देने के लिए पाठ्यक्रम में वैज्ञानिक विषयों के समावेश पर बल दिया है, क्योंकि वर्तमान शिक्षा प्रणाली जो है ये विज्ञान पर आधारित है, अतः यथार्थवादी शिक्षक की आधारशिला विज्ञान पर रखी गई है। अगला है व्यावसायिक शिक्षा पर बल। यथार्थवादी उदार शिक्षा के साथ साथ व्यावसायिक शिक्षा पर भी बल देते थे और उदार शिक्षा पर भी इनका बल होता था। अब आगे देखिए यथार्थवाद और शिक्षा के कुछ उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य है सामाजिक विकास का उद्देश्य। तो व्यक्ति को बुद्धिमान एवं विवेकशील बनाना, जिससे व्यक्ति या बालक के जीवन को सफल और उपयोगी बना सकें तथा समाज की उन्नति में सहयोग दे सकें। अगला है समृद्धि एवं सुखी जीवन के लिए तैयार करना। समृद्ध एवं सुखी जीवन यापन के लिए बालकों को एवं व्यक्तियों को तैयार करना यथार्थवादी शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य है। यथार्थवादियों का मानना है कि बालकों की शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जिसमें वह भौतिक जगत में जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति कर, करने में सक्षम हो और समृद्धि एवं सुखी जीवन बिता सके। अगला है व्यावसायिक शिक्षा पर व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करना। तो यथार्थवादी शिक्षा का एक ऐसा उद्देश्य भी था कि बालक को व्यावसायिक शिक्षा दी जा सके ताकि वह व्यावसायिक जीवन प्राप्त करके भावी जीवन में समायोजन कर सके और समृद्धि एवं सुखी जीवन बिता सके। अगला है, अब हम जानेंगे यथार्थवाद और पाठ्यक्रम क्या था, इसका करिकुलम क्या था। तो यथार्थवादी ज्ञान को अपने लिए ही प्राप्त करने के आदर्श को महत्व प्रदान करते हैं। यथार्थवादी ज्ञान को मन और वस्तुओं का ऐसा संबंध मानते हैं जिसमें वस्तुओं पर ज्ञान का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। सत्य तो सत्य है, चाहे माननीय उसकी खोज की हो अथवा नहीं की हो। सत्य को सत्यापन की कोई आवश्यकता नहीं होती, यानी कि सत्य को प्रमाण की जरूरत नहीं होती, किंतु यदि इसका सत्यापन हो जाता है तो मानव को सत्य के संबंध में ज्ञान हो जाता है। अतः यथार्थवादी ज्ञान को प्राप्त करना एक सुव्यवस्थित पाठ्यक्रम के सुव्यवस्थित अध्ययन पर केंद्रित है। पहला क्या है, जीवन में उपयोगी। तो पाठ्यक्रम जीवन के आवश्यकताओं के अनुरूप व्यापक होना चाहिए, काफ़ी ब्रॉड होना चाहिए। इसके लिए सभी यथार्थवादी एक मत हैं। उनका मानना है कि पाठ्यक्रम में जीवन से संबंधित एवं उपयोगी सभी विषयों को स्थान मिलना चाहिए।
आगे है रुचिकर होना चाहिए पाठ्यक्रम। तो यथार्थवादी विभिन्न विषयों के उपयोगी एवं रुचिकर विषयों के चयन की स्वतंत्रता बालकों को मिलनी चाहिए। जैसे कि यथार्थवादी पाठ्यक्रम में 25 से 30 विषयों को स्थान देने के पक्षधर हैं। ऐसी स्थिति में बालकों को अपनी रुचि के अनुरूप उपयोगी विषय चयन करने की स्वतंत्रता भी दी जानी आवश्यक है। अगला है मातृभाषा की अनिवार्यता होनी चाहिए कि यथार्थवादी ने माना है कि बच्चों को उनकी मातृभाषा में अनिवार्यता प्रदान की जा सके ताकि वह व्यवहारिक ज्ञान को ग्रहण कर सके। अगला है व्यावसायिकता पर बल। यथार्थवादियों का कहना है कि पाठ्यक्रम में व्यावसायिक पाठ्यक्रम को भी एक व्यावसायिक बनाना चाहिए जिसमें अनेक वेबसाइट विषयों का समावेश हो, जिसके फलस्वरूप यहाँ पर व्यावसायिक होगा, सॉरी यहाँ पर वेबसाइट लिखा है, आप देख लीजिएगा, इसको सही कर लीजिएगा, जिसके फलस्वरूप बालक को व्यावसायिकता आ सके बालक में। आगे देखिए, जानेंगे कुछ शिक्षण विधियां हैं यथार्थवाद की। तो यहाँ पर आगमन विधि भी होती थी, ज्ञानेंद्रिय प्रशिक्षण अभ्यास विधि के द्वारा भी शिक्षा दी जाती थी यथार्थवाद में, और भ्रमण विधि सरल से जटिल की ओर, सूक्ष्म से स्थूल से सूक्ष्म की ओर और निश्चित से अनिश्चित की ओर, प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर और प्रशिक्षण से आत्मविश्वास पर बल दिया जाता था। इन सभी विधियों के द्वारा यथार्थवाद में शिक्षा दी जाती थी। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। I hope आपको बहुत ही अच्छे से यथार्थवाद के बारे में समझ में आया होगा और इस वीडियो को आप एक से दो बार प्ले करके देखेंगे तो आपको और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। I hope आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर क्लास अच्छी लगी, पसंद आई, मेरी मेहनत आपको पसंद आई तो आप इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा, मेरा सपोर्ट करिएगा और फिर इस क्लास पर ज़रूर आइएगा। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नई क्लास के साथ, कुछ नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।